दोस्तों, चाइना की एक बहुत बड़ी कंस्ट्रक्शन फर्म है जिसका नाम है Evergrande ग्रुप। अब इस कंस्ट्रक्शन फर्म के हालात बहुत ज्यादा खराब चल रहे हैं। यहाँ पे आपको कुछ लोग रोते हुए नजर आ जाएंगे। सवाल उठता है कि ये रो क्यों रहे हैं? ये वो लोग हैं, शेंजन नाम की जो साउथ ईस्टर्न चाइना की सिटी है, वहां पे Evergrande ग्रुप का हेडक्वार्टर है। उसके बाहर बहुत सारे लोग इकट्ठा हो गए, रोने के हालात हैं। ये वो लोग हैं जिन्होंने Evergrande में पैसा इन्वेस्ट करके रखा है, उसके शेयर्स खरीद कर रखे हैं, कुछ बड़े-बड़े हाई वैल्यूड इन्वेस्टर्स है उसने यहाँ पे पैसा लगा के रखा है। और Evergrande कंपनी की चल रही है हालत खराब। Evergrande कंपनी के ऊपर 300 बिलियन डॉलर से ज्यादा का उधार है। ओवरऑल इनके डेप्ट ऑब्लिगेशन 300 बिलियन डॉलर क्रॉस कर चुके हैं। मतलब इन्होंने उधार लिया और उस उधार के ऊपर इंटरेस्ट देना है, तो ये पूरा जो कंबाइंड कंपोनेंट है 300 बिलियन डॉलर क्रॉस कर रहा है। और किस हद तक ग्लोबल इकोनॉमी एक दूसरे के साथ कनेक्टेड है ये भी आपको पर्टिकुलरली यहां पता चलेगा। इस Evergrande का कॉन्टेजियन फियर है। आप बोलोगे कॉन्टेजियन फियर क्या होता है? तो होता यह है कि जब स्टॉक मार्केट में डाउनवर्ड स्लाइड शुरू होता है ना, तो सब कुछ बर्बाद होता चला जाता है। जैसे फॉर एग्जांपल हर्षद मेहता के स्कैम में जो एक या दो कंपनी के शेयर्स हर्षद मेहता ने ऊपर उठाए थे, जब वो गिरने लगे ना, पूरा का पूरा स्टॉक मार्केट गिरने लगता है। तो स्टॉक मार्केट में या तो bearishsentiment चलेगा या बुलिश सेंटीमेंट। बुलिश सेंटीमेंट में ओवरऑल शेयर के दाम ऊपर ही उठते जाएंगे, bearishsentiment में ओवरऑल शेयर के दाम नीचे गिरते जाएंगे। कोरोना के पैंडेमिक के समय पे बुलिश सेंटीमेंट डोमिनेंट रहा है। पहली बार ऐसा दे रहा है कि देखा जा रहा है कि bearishsentiment यहां पे आ रहा है, जो शेयर्स है वो नीचे ही गिरते जा रहे हैं। इंडिया की जो शेयर्स की कीमत है 1% नीचे गिर गई। निफ्टी 50 इंडेक्स जुलाई 2021 से लेके अब तक सबसे बेकार लेवल पे। स्टॉक्स करके एक यूरोप का 600 इंडेक्स है वो 2% नीचे गिर गया। वॉल स्ट्रीट पे हालात खराब हैं। डो जोन्स इंडस्ट्रियल एवरेज, ये जो फ्यूचर्स हैं आपके डो जोन्स इंडस्ट्रियल एवरेज के, वो 500 पॉइंट्स नीचे गिर गए हैं। हांगकांग में बहुत सारे शेयर्स के दाम नीचे गिर रहे हैं। सोचिए एक कंपनी यहां पे बैंकरप्ट जा रही है, बैंकरप्सी है कि नहीं है ये तो नहीं बोलना चाहिए। अब अगर चाइनीज सरकार यहां पे इंटरवीन करती है तो ऑब्वियस सी बात है फिर ये जो कंपनी है आपकी Evergrande ग्रुप, ये बैंकरप्ट नहीं होगी। बट ऐसा क्या है भाई इस एक कंपनी के पास कि इसके शेयर नीचे जा रहे हैं तो पूरी दुनिया के शेयर के दाम नीचे जा रहे हैं। याद करिए 2008 का सबप्राइम मॉर्टगेज क्राइसिस पता है ना, मेरिल लिंच जैसी कंपनीज बैंकरप्ट हो गई थी, पूरे दुनिया में बवाल मच गया था। कुछ इस प्रकार का ही हो रहा है यहाँ पे। अब इस कंपनी के इंपैक्ट के बारे में समझने की कोशिश करते हैं। ग्वांगझोउ नाम की जो प्रोविंस है, 1996 में वहां पे Evergrande नाम की कंपनी बनी। चाइना का बिगेस्ट आप कह सकते हो, वन ऑफ द बिगेस्ट बोलना चाहिए, टॉप में आता है ये इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपर Evergrande. इसके ऊपर उधार हो गया 300 बिलियन डॉलर से ज्यादा। 280 चाइनीज सिटीज में जो भी इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोजेक्ट चलाए गए हैं उसमें Evergrande ग्रुप का पैसा लगा हुआ है।
लेकिन ओवरऑल ये पैसा यहाँ पे डूबता हुआ सा नजर आ रहा है। रिसेंटली शेंजन नाम के शहर में जो हेडक्वार्टर था Evergrande का, उसके बाहर एकदम भीड़ लग गई। क्यों भीड़ लग गई? क्योंकि सब लोग Evergrande से पैसा मांगने के लिए खड़े थे। Evergrande ने जो प्रॉपर्टीज बनवाई है वो प्रॉपर्टी कोई खरीद नहीं रहा है, तो जो सेल्स एजेंट है वो अपना पैसा मांगने के लिए खड़े हुए हैं Evergrande से। फिर अनपेड कॉन्ट्रैक्टर्स, Evergrande सारा कंस्ट्रक्शन का काम खुद नहीं करेगा, कुछ काम ये आउटसोर्स भी करता है। तो जिन कॉन्ट्रैक्टर्स ने ठेका उठाया था Evergrande का, उन कॉन्ट्रैक्टर्स ने कंस्ट्रक्शन तो कर दी बट Evergrande से पेमेंट नहीं आई है, तो वो पेमेंट लिए खड़े हैं। और वो इन्वेस्टर्स जिन्होंने पैसा लगाया Evergrande में, इसके शेयर्स खरीद रखे हैं, ओवरऑल इसको डेप्ट उधार दे रखा है, वो भी भीड़ लगा के खड़े हुए हैं। अगर आप Evergrande की बात करिए तो 2 लाख लोगों को एम्प्लॉयमेंट देता है आपका Evergrande, मतलब कंपनी सीधे सीधे 2 लाख लोगों को एम्प्लॉय करती है और इनडायरेक्ट एम्प्लॉयमेंट इसका 38 लाख है हर साल। अभी तक चाइनीज गवर्नमेंट की तरफ से कोई एश्योरेंस नहीं आया है कि चाइनीज गवर्नमेंट Evergrande को बचाएगी। देखिए, चाइना की गवर्नमेंट इंटरवीन करती है तो डेफिनेटली ये कंपनी बचा ली जाएगी, कोई बड़ी बात नहीं है। लेकिन इस लेवल के प्रोटेस्ट चाइना में होते नहीं है, क्योंकि चाइना में कम्युनिस्ट सरकार है, वो प्रोटेस्ट बर्दाश्त ही नहीं करते। बट यहाँ पे प्रोटेस्ट एक पर्टिकुलर कंपनी के फाइनेंशियल फेलियर को लेके हो रहे हैं। तो आप कह सकते हो this is a global price in the making. और देखिए, ये होना ही था। एक लिमिट से ज्यादा अगर स्टॉक मार्केट ऊपर आएगा तो कोई ना कोई तो टिपिंग पॉइंट आएगा ना, जिसके बाद स्टॉक मार्केट नीचे गिरेगा। अच्छा, यहाँ पे एक कंपनी रीजन नजर आ रही है जिसका नाम है Evergrande ग्रुप। लेकिन देखिए, केवल यही एक कंपनी रीजन नहीं है मार्केट के नीचे गिरने का। ओके, एक पर्टिकुलर कंपनी के नीचे गिरने से पूरा का पूरा मार्केट नीचे गिर सकता है। तो बहुत सारे लोग पैसा अपना स्टॉक मार्केट से बाहर निकाल रहे हैं। सिर्फ इस कंपनी के अलावा और कौन-कौन से फैक्टर्स निकल के आ रहे हैं जो कि इस पूरे के पूरे Stock Markets के डाउनफॉल का रीजन बन के खड़े हैं, उसको भी समझने की कोशिश करते हैं। डेल्टा वेरिएंट यूएस में तरखाट मचा रहा है। यूएस में आप कह सकते हो कि अभी के समय पे दिन में 2000 से ज्यादा मौतें हो रही हैं और अभी भी पूरी तरीके से यूएसए में कंट्रोल नहीं हुआ है कोरोना वायरस। तो एक तो ये निगेटिव सेंटिमेंट लेके आ रहा है। इस प्रकार की बीमारियां कभी भी इकोनॉमी के लिए अच्छी नहीं मानी जाती हैं, तो निगेटिव सेंटिमेंट लेके आती हैं। दूसरा, यूएस में फेड टेपरिंग की टॉक्स चल रही हैं। अब आप बोलोगे फेड टेपरिंग क्या होती है? आपको पता है कि किसी भी देश की सेंट्रल गवर्नमेंट क्या करती है कि जब वो मार्केट से सिक्योरिटीज खरीद लेती है, ट्रेजरी बिल्स खरीद लेती है, तो मार्केट में बहुत सारा पैसा उतार देती। तो 100 बिलियन डॉलर से ज्यादा, इनफैक्ट बहुत पैसा फेडरल रिजर्व जो कि अमेरिका की सेंट्रल बैंक है उसने मार्केट में डाल रखा है। इस पैसे को बहुत सारे लोगों ने उधार पे उठाया और दुनिया भर के Stock Markets में इन्वेस्ट कर दिया। जी हाँ, फेडरल रिजर्व जो कि अमेरिका की सेंट्रल बैंक है उसने बहुत सारा पैसा मार्केट में इन्फ्यूज किया, उस पैसे को लोगों ने उठाया और Stock Markets में इन्वेस्ट कर दिया। अब प्रॉब्लम यह है कि फेडरल रिजर्व यह बोल रहा है कि we will do Fed tapering. Fed tapering मतलब फेडरल रिजर्व का यह बोलना है कि ऑलरेडी हम बहुत सारा पैसा मार्केट में घुमा चुके हैं, इतना सारा पैसा अगर मार्केट में घूमेगा तो महंगाई बढ़ेगी, इन्फ्लेशन बढ़ेगा, और इन्फ्लेशन भी एक वजह है, उस पर थोड़ी देर में आते हैं। तो इस इन्फ्लेशन को कंट्रोल करने के लिए फेड टेपरिंग की बात आ रही है। थोड़ा ये जो पैसों का फ्लो है ना मार्केट में, इसको कम करने की बात आ रही है। तो हो सकता है आगे आने वाले समय में कुछ पैसे की लिक्विडिटी को सक बैक कर ले कौन? फेडरल रिजर्व। इसको बोलते हैं टेपरिंग। अब जब टेपरिंग होती है तो इकोनॉमी में पैसे का फ्लो हो जाता है कम, तो लोगों के हाथ में पहले जो पैसा था जो कि वो स्टॉक मार्केट में इन्वेस्ट कर रहे थे वो पैसा कम हो जाएगा, तो Stock Markets में इन्वेस्टमेंट भी कम हो जाएगी। और जब स्टॉक मार्केट में इन्वेस्टमेंट कम होगी तो बुलिश सेंटिमेंट कम होगा, bearishsentiment डोमिनेंट होगा, स्टॉक मार्केट नीचे गिरेगा। फिर अमेरिकी सरकार की जो डेप्ट लिमिट है उसको कंट्रोल करने की बात की जा रही है। ओवरऑल जो अमेरिकन डेप्ट है that is somewhere around 28.4 trillion dollars. तो इस डेप्ट के ऊपर एक सीलिंग लगाने की बात की जा रही है और अगर अमेरिकन डेप्ट के ऊपर सीलिंग लगाई जाती है तो वो पैसे के फ्लो को रोकेगा। फिर सबसे खास बात यहां पे यह है कि इन्फ्लेशन बढ़ा हुआ है। दुनिया भर की सेंट्रल बैंक्स ने इजी मनी पॉलिसी को फॉलो किया और बहुत सारा पैसा मार्केट में उतार दिया। इस बहुत सारे पैसे के चलते इकोनॉमी में लिक्विडिटी बढ़ गई है, जिसके चलते महंगाई बढ़ गई है। और जब चीजें ज्यादा महंगी हो जाती हैं तो एक लिमिट के बाद लोग चीजों को खरीदते नहीं है, वो दाम के कम होने का इंतजार करते हैं। कॉस्ट ऑफ लिविंग बढ़ जाती है और inflation is not good for the economy and it is also not good for the stock market. और सबसे खास बात यह है कि पिछले कुछ दिनों में स्टॉक मार्केट नीचे गिर रहा है। अब जब स्टॉक मार्केट नीचे गिर रहा है तो why buy the dip? Why buy the dip का मतलब यह हो गया कि जब ऑलरेडी स्टॉक मार्केट नीचे गिर गया है तो bearishsentiment डोमिनेंट है, और जब bearishsentiment डोमिनेंट होता है तो जो इन्वेस्टर्स होते हैं वो स्टॉक्स बेचते हैं, खरीदते नहीं है। तो मान लो किसी स्टॉक की पहले कीमत थी 100 रुपए, वो गिर के 90 रुपए पे आ गई, 85 रुपए पे आ गई, तो एक डाउनवर्ड ट्रेंड दिख रहा है। इस डाउनवर्ड ट्रेंड में इन्वेस्टर्स डरे हुए होते हैं, वो स्टॉक्स खरीदते नहीं है, बेचने लगते हैं, और बेचने के चलते और bearishsentiment डोमिनेट हो जाता है और स्टॉक मार्केट नीचे गिरने लगता है। तो ये कुछ वजहें, और ये जो Evergrande कंपनी यहाँ पे बैंकरप्ट हो रही है, इसकी वजह से दुनिया भर में Stock Markets नीचे जा रहे हैं। आगे आने वाले समय में इंडिया में भी Stock Markets गिर सकते हैं। हो सकता है कि इस पर्टिकुलर न्यूज को देख के आप में से बहुत सारे लोग जिन्होंने कुछ शेयर्स वगैरह खरीद रखे हैं, आप बेच दो, तो आप भी bearishsentiment में आप एक रोल प्ले करोगे, क्योंकि जब लोग बेचने लगते हैं ना तब bearishsentiment आने लगता है, स्टॉक मार्केट नीचे जाने लगता है, और यही पूरी दुनिया में इस समय पे हो रहा है। I hope आप इस पर्टिकुलर फंक्शनिंग को समझ पा रहे हो। एक इंपॉर्टेंट न्यूज थी। Thank you so much for watching friends. I hope आपको इस न्यूज में कुछ ना कुछ यूजफुल लगा होगा। ज्वाइन बटन दबा के हेल्प करिए अगर आपको इस प्रकार की न्यूज से फायदा होता है। इंस्टाग्राम पे फॉलो कर सकते हैं, टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर सकते हैं। हर चीज का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा है। Have a great day friends, good bye.